नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vinu education point में। दोस्तों बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ गया है आप लोग के लिए। दोस्तों BSSC इंटर लेवल का सेकेंड फेज जो दोस्तों जिसका हम लोग इंतजार कर रहे थे दोस्तों 9 साल से, वो वैकेंसी दोस्तों आ चुकी है, जिसका ऑनलाइन दोस्तों 27 इसी महीना दोस्तों 27/9/2023 से शुरू हो जाएगा। दोस्तों बहुत बड़ी वैकेंसी है, ग्यारह हज़ार अंठानवे टोटल सीट है। दोस्तों ये बहुत बड़ी खुशखबरी है आप लोग के लिए जो भी दोस्तों इंतजार कर रहे थे इस वैकेंसी का, क्योंकि दोस्तों इसमें बहुत ही बड़ी संख्या में राजस्व कर्मचारी और पंचायत सचिव मेन पद जो होता है दोस्तों ये वैकेंसी आई है। तो चलिए दोस्तों नोटिस को देखते हैं और समझते हैं अच्छे से। दोस्तों देखिए, बिहार एसएससी कर्मचारी आयोग पटना जो है दोस्तों 19/9/2023 को एक नोटिस अभी अभी तुरंत जारी किया है दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पे लिखा है कि सुयोग्य अभ्यर्थियों के चयन हेतु दोस्तों विज्ञापन संख्या देख लीजिए आप, सेकेंड फेज यानी कि दोस्तों दो दो हज़ार तेईस का ये जो है विज्ञापन संख्या है, ध्यान रखिए। अभी इससे पहले जब अभी ज्वाइनिंग किया है दोस्तों वो फर्स्ट फेज में था, अभी सेकेंड फेज दोस्तों हम लोग इंतजार कर रहे थे नौ साल से कि कब आएगा कब आएगा, दोस्तों वो आ गया है। दोस्तों ये BSssc के साइट पे आप जाके चेक कर सकते हैं, वहाँ पे नोटिस दिया हुआ है। और सत्ताईस नौ दो हज़ार तेईस और ग्यारह दो हज़ार तेईस तक दोस्तों ये भरा जाएगा, ग्यारह ग्यारह दोस्तों नवंबर तक ये फॉर्म भरा जाएगा। और दोस्तों इसमें मेन रूप से दोस्तों बोल दिया है कि ऑनलाइन भरने से पहले दोस्तों अगर नाम, पिता का नाम और पता दोस्तों जो भी हो, जो भी प्रॉब्लम है वो पहले सुधार कर लीजिए। एक बार अगर ऑनलाइन सबमिट कर देते हैं तो दोबारा ये चांस अब इस बार नहीं देने वाला है, ठीक है। क्योंकि इस बार वैकेंसी में देखें ज्वाइनिंग के समय में दोस्तों एनसीएल और ओबीसी सब में कितना इस बार झंझट हुआ था, इसलिए इस बार पूरा अच्छे से फॉर्म भरना है। और दोस्तों इसका उम्मीद है कि ये वैकेंसी बहुत ही जल्द क्लियर हो जाएगा, इसलिए दोस्तों अब अच्छे से तैयारी में लग जाइए। देखते हैं दोस्तों इसका कितना वैकेंसी है नेक्स्ट नेक्स्ट नोटिस में, और दोस्तों देखेंगे डिटेल्स कितना कितना वैकेंसी किस किस पोस्ट पर आया हुआ है देखेंगे। दोस्तों देखिए दिया हुआ है कि इंटर स्तरीय पदों पर नियुक्ति हेतु आयोजित की जाने वाली द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा की दोस्तों ये विज्ञापन है। दोस्तों विज्ञापन संख्या आप ध्यान रखेंगे दो दो हज़ार तेईस। और दोस्तों यहाँ पे दिया है आवेदन करने की तिथि दोस्तों 27 सितंबर यानी इसी महीना से 27 तारीख से आपका आवेदन शुरू हो जाएगा। और दोस्तों ये नवंबर 11 तारीख तक आपका फॉर्म भराएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है पद किस किस में कितना है दोस्तों देखेंगे। पद जो है दोस्तों निम्न वर्गीय लिपिक में दोस्तों कितना है, टोटल सीट दोस्तों कितना है, अड़तीस सीट है। और दोस्तों इसमें जो है, और नेक्स्ट देखेंगे निम्न वर्गीय लिपिक दोस्तों मध्य निषेध में ये इसमें 340 है। दोस्तों मेन फोकस हम लोग का कहाँ होता है, राजस्व कर्मचारी और पंचायत सचिव पे देखेंगे उसमें दोस्तों पहले कितना सीट है। बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। अगर इस चैनल पे दोस्तों आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे पल पल का नोटिस और हर हर और दोस्तों हर <clears throat> और दोस्तों हर कंपटीशन एग्जाम का यहाँ पे दोस्तों आपका नोट्स मिल जाएगा। तो दोस्तों आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। देखिए दोस्तों कितना दिया हुआ, देखिए आ गया दोस्तों राजस्व कर्मचारी में आप देख लीजिए दोस्तों, बहुत बड़ी बात यह है कि राजस्व कर्मचारी के लिए सिर्फ आपके पास इंटर का डिग्री होना चाहिए। क्या होना चाहिए? इंटर का डिग्री होना चाहिए। या तो इसमें देखिए ना कोई टंकण मान रहा है, ना कंप्यूटर का ज्ञान, कुछ भी नहीं। दोस्तों वैकेंसी कितना है देखिए पैंतीस सौ उनसठ, बहुत बड़ी वैकेंसी होता है। और दोस्तों इसमें महिला के लिए आरक्षण कितना है, दस सौ पचपन सीट महिला के लिए। तो दोस्तों पैंतीस सौ उनसठ बीस जो पद है दोस्तों ये बहुत बड़ी पद है। और पंचायत सचिव देखिए दोस्तों, पंचायत सचिव के लिए दोस्तों दो पद दे दिया, दो गो रिक्वायरमेंट है दोस्तों कि इंटर तो होना चाहिए, लेकिन दोस्तों यहाँ पे दिया है कंप्यूटर टंकन और दोस्तों एमएस का ऑफिस का जो दोस्तों आपको ज्ञान होना चाहिए। और दोस्तों इसमें देखिए पैंतीस सौ बत्तीस वैकेंसी इसमें भी है। तो कुल मिला के दोस्तों यहाँ पे देखिए सात हज़ार प्लस वैकेंसी ये दोनों पद में ओनली है, और बाकी दोस्तों चार हज़ार वैकेंसी जो है और सभी पद में है। दोस्तों देखिए इसमें पंचायत सचिव में दस सौ बाईस सीट जो है दोस्तों ये महिला के लिए फिक्स है। दोस्तों इंतजार खत्म हुआ, बहुत बड़ी अपडेट है, इसलिए दोस्तों आप एग्जाम में लग जाइए, बहुत अभी से तैयारी कीजिए। और दोस्तों पहले अच्छे से फॉर्म भर लीजिए, घबराइए मत, बहुत बड़ी खुशखबरी है। देखिए दोस्तों अच्छे से समझेंगे दोस्तों यहाँ पे क्या क्या बोल रहा है कि कैसे कैसे दोस्तों क्या क्या ऑनलाइन करना है। एज देख लेते हैं दोस्तों, एज लिमिट देखिए दोस्तों कितना है। एज लिमिट है दोस्तों मिनिमम चाहिए 18 वर्ष, ठीक है। और दोस्तों अनारक्षित वर्ग यानी कि दोस्तों जनरल के लिए सीट पुरुष का सैंतीस साल चाहिए और दोस्तों सैंतीस साल तक भर सकता है, 18 साल से सैंतीस साल तक। और दोस्तों ये महिला का है जनरल वो 40 साल तक भर सकता है। ओबीसी अत्यंत पिछड़ा महिला पुरुष दोनों दोस्तों 40 वर्ष तक भर सकता है। और अनुसूचित जनजाति और जनजाति के लिए दोस्तों कितना है, बयालीस वर्ष तक। ध्यान रखेंगे बहुत बड़ी एज भी दिया हुआ है, तो आपको 100% आप एलिजिबल होंगे। और दोस्तों ये वैकेंसी बहुत दिन के बाद आता है, इसलिए आप इस बार अच्छे से फॉर्म भरिए, अच्छे से तैयारी कीजिए, जम के तैयारी कीजिए, इस बार वैकेंसी आपको लेना है। दोस्तों देखिए फी कितना दिया हुआ, फी दिया हुआ सामान्य वर्ग के लिए दोस्तों 540 और दोस्तों अनुसूचित जनजाति के लिए दिया है एस सी एस टी के लिए दोस्तों एक सौ पैंतीस रुपया और सभी वर्ग के दिव्यांगजन के लिए दोस्तों दिया है कितना, एक सौ पैंतीस रुपया, ठीक है दोस्तों। और बोल रहा है कि सभी श्रेणी के महिलाओं के लिए कितना दिया 135। और बिहार राज्य से दोस्तों ये दोस्तों एक बार और ध्यान रखिए, बिहार राज्य से जो भी अलग राज्य के भरेंगे दोस्तों उसको कोई भी आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, वो जनरल कैटेगरी में आएंगे, आप ध्यान देंगे।
इस बार दोस्तों पिछले साल क्या हुआ था दोस्तों, बैंक का चालान वालान हम लोग को देना पड़ता था। इस बार लेकिन क्या करना है, इस बार कह रहा है दोस्तों परीक्षा शुल्क की राशि, प्रक्रिया शुल्क, सेवा कर, टैक्स अभ्यर्थी अलग अलग वाहन किया जाएगा। परीक्षा शुल्क अभ्यर्थी द्वारा दोस्तों ऑनलाइन क्रेडिट कार्ड या यूपीआई बैंक के माध्यम से ही जमा किया जाएगा। इस बार दोस्तों बैंक का लफड़ा नहीं है, इसलिए इस बार फॉर्म जल्दी अच्छा से भरा जाएगा, ये उम्मीद है। और दोस्तों देख लीजिए सत्ताईस नौ से नौ ग्यारह तक दोस्तों आपका क्या होगा, ऑनलाइन पेमेंट होगा और फॉर्म भरा जाएगा कितना तक, ग्यारह ग्यारह दो हज़ार तेईस तक। ठीक है दोस्तों। और देखिए दोस्तों इसमें क्या क्या पढ़ना है ये सब दोस्तों देखेंगे नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। इसका जल्दी बैच दोस्तों हम लोग शुरू करेंगे बिहार एसएससी का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बड़ी अपडेट है। तो दोस्तों अगर इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि दोस्तों ये बहुत बड़ी खबर है तो उनको भी दोस्तों पता चल जाए। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।